Hello and welcome to the new video आज ही इस वीडियो में हमारे दिमाग के बारे में हमारा दिमाग बहुत ही कॉपलेक्स ओर्गन है इसलिए साइंटिस भी अभी तक इसके बारे में समझ रहे हैं इसके बारे में सीख रहे हैं तो ये बात तो हम पूरे अखीन से कह सकते हैं कि अभी इंसान को हमारे दिमाग की शम्ता के बारे में सही से नहीं परता है लेकिन अगर हमें अपने दिमाग का सही से इस्तिमाल करना आता होगा तो ऐसा कुछ नहीं होगा जो हम नहीं कर सकते हैं मैं अपनी ही लाइफ से एक एक एक्जामपल देता हूँ दिखाते थे कि how Einstein imagined things, कि Einstein जो भी पढ़ते थे, समझने की कोशिश करते थे, वो imagine कर लेते थे, तो यह मुझे बड़ा cool लगा, और मैंने भी सुचा कि यार, मैं भी यही करता हूं, तो जितनी भी diagrams, जितनी भी graphs थे, मैं उनको imagine करने लगा, कि हाँ, वो मेरे सामने है, और ऐसे करके मुझे भी यह solve करना है, एक टाइम ऐसा आया, जब मैं उन diagram को modify करने लगा, कि यह diagram ऐसे है, तो मैं इसको ultra कर देता हूं, या ऐसे कर देता हूं, ता कि इसे solve करने easy हो जाएगा, तो ऐसे करते, करते, कि मेरा brain इतना used to हो गया, उस hack के, कि वो chapter मैंने दो दिन में finish कर देया था, उसे पुरा समझना, उसके सारे diagrammatic questions को करना, सौ से जादा questions solve कर देते हैं मैंने उसके, फिर मैंने समझ में आया, कि अर सिर्फ यही नहीं है, ऐसी बहुत से चीज़ें जो हम कर सकते हैं, अगर हमें अपने धिमाग को, उस particular task के according, effectively इस्तिमार करना, जान सकें कि क्या हम इसको इस तरह से कर सकते हैं, या इस तरह से कर सकते हैं, या हम वो hack ढून सकते हैं, और यह यूही नहीं हो सकता, यह चीज़ मैंने experience कि यूही नहीं होता है, you have to be aware, हमें aware होना पड़ेगा, हमें experiment करते रहने होंगे, meditate करना होगा, और नहीं चीज़ें रोज आना सीखनी होंगे, ताकि हम अपने दिमाग के अबारे में और जान पाएं, दिमाग के शमता को बढ़ाना, आना चीज़ें हमको, क्योंकि अगर यह इतना ही असान होता, तो सबी खर लेतें,